हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करते हैं आप सब लोग इच्छे होगा दोस्तों फिर्स से आपका बहुत-बहुत वाकत है अधिक के road and bridge project जिसको कि हम जानते हैं मुंबई कोश्टल road projects के नाम से दोस्तों मुंबई कोश्टल road project एक बड़ा महत्वून राज्य मार प्रोजेक्ट है जो मुंबई के तर्ट को समेटता है आज के इस वीडियो में हम इस प्रोजेक्ट से लेटर सारे facts and figures को जानने वाले है तो इस वीडियो को अंतक जुरूर देगेगा क्योंकि वीडियो बहुत important और interesting होने वाला है वीडियो पसंदा है like और चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत बूलेगा दोस्तों मुंबई एक metropolitan city है यहां का traffic system पीव पावर में जाम हो जाता है अगर 10 मिनट आप car से या बस से travel कर रहे ह तो दोस्तों उसको कई बार travel करने में 30 मिनट से एक घंटे तक का समय लग जाता है इस project का मुख्या उद्देश है मुंबई के याता यात को सुगम और अत्यधिक loading से राहत प्रदान करना मुंबई coastal road की कुल लंबाई लगवग 39.2 km की है जो मुंबई के पश्यमी तट को सम प्रामिला एपको इंफाटेक जैकुमार इंफा प्रोजेक्ट एंसी सी लिमिटेड मेगा इंजिनिंग प्राविट लिमिटेड और लाडशन इंट्रोबू इस प्रुजिशन का निर्मान 2018 में प्रारम वाता जोकी अब तक चल रहा है मुंबई coastal road के माध्यम से याता यात क सेगरिड करने और बरती जन संक्या के ट्रैफिक को समाधान करने के उद्देशे से बना जा रहा है इस प्रुजिशन का निर्मान वायू जल प्रातिकी साधनों के प्रभाव को ध्यान में रख कर किया जा रहा है इस coastal road के कुल निर्मान की लागत 12,000 क्रोड से भी अधिक है यह road मुंबई के पस्चिम उत्तरी तटो को जोड़ेगी जिससे लोगों को सगम यातायात का लाब मिलेगा मुंबई coastal road में अलग-अलग segregated corridor शामिल है इसमें की bus corridor, bike lane, गाड़ी lane, पैदल यातायात के लिए विशेश corridor शामिल है इस प्रियोजन का निर्मान प्रियावण को ध्यान में रखकर किया जा रहा है प्रियावण संक्रेक्षन के लिए कई उपाय भी किये जा रहे हैं दोस्तों ये थी हमारे मुंबई coastal road projects related कुछ information तो दोस्तों वीडियो पसंद आयो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बुली गए फिर मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जाय हिन जाय बारत